Hello everyone and welcome back to our channel JK alerts. So इस वीडियो में Problem on ages पे प्रैक्टिस करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हमारी जो अप्रोच रहेगी मेनली बेसिक रहेगी। सो, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ मैंने कि Dinesh is younger to Roshan by nine years. Dinesh जो है वो रोशन से नौ साल छोटा है, यंगर मीन छोटा है। और अगर मैं इनकी ages की रेशियो देखूं तो वो गिवन है फोर इज टू फाइव, मतलब दिनेश और रोशन की जो एज की रेशियो दी हुई है वो फोर इज टू फाइव दी हुई है। तो आपको पूछा गया है कि दिनेश कितने साल का है। बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है यार। अगर आप देखो कि दिनेश और रोशन की एज की रेशियो दी हुई है फोर इज टू फाइव, है ना। आपको पता है ये चीज़ कि जो रेशो होती है वो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती है, मतलब ये नहीं हम कह सकते कि दिनेश जो है वो चार साल का है और रोशन जो है वो पाँच साल का है, ठीक है। ये एक कंपैरिजन होता है, जस्ट हम जस्ट सिर्फ ये बता सकते हैं कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। जैसे जो फाइव वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है वो रोशन को रिप्रेजेंट कर रही है, फोर को रिप्रेजेंट कर रहा है दिनेश, ठीक है। तो आपको बताना है कि दिनेश कितने साल का है। देखो अगर आप ध्यान से क्वेश्चन को देखो तो क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि दिनेश जो है वो रोशन से नौ साल छोटा है, बट अगर मैं रेशियो रेशियो के हिसाब से देखूं तो दिनेश जो है वो रोशन से सिर्फ एक ही साल छोटा है। तो कहने का मतलब जो एक की वैल्यू है मैं उसको नाइन के बराबर लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता? ऑफ कोर्स लिख सकता हूँ। मैं रिपीट कर देता हूँ, मैंने क्या बोला कि रेशियो के हिसाब से इन दोनों में एज का डिफरेंस सिर्फ वन ही है, बट असली में इनका एज का डिफरेंस जो है वो नाइन ईयर्स है। तो वन की वैल्यू जो होगी वो नाइन ईयर्स होगी, तो वन की वैल्यू जो होगी वो नाइन नाइन होगी। अब उसने पूछा हुआ है दिनेश की वैल्यू क्या होगी, मतलब दिनेश की एज क्या होगी। तो देखो दिनेश को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर, तो फोर की वैल्यू यहाँ से निकाल लो, फोर की वैल्यू आएगी थर्टी सिक्स ईयर्स। तो बस क्वेश्चन खत्म हो गया यहीं पे। सो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अगर आपको पूछा जाता कि बताओ रोशन की वैल्यू एज कितनी है, तो आप फाइव की वैल्यू निकाल देते। जब आप फाइव की वैल्यू निकालते तो फाइव नाइन से फोर्टी फाइव ईयर्स होता। तो देखो यहाँ पे दिनेश की जो एज I है वो थर्टी सिक्स ईयर्स I है और जो रोशन की आई है वो फोर्टी फाइव ईयर्स I है, और इनके बीच में एज का डिफरेंस कितना है, नाइन ईयर्स का है, जो कि क्वेश्चन में गिवन भी है। तो बस इस तरह से आप बस आपको सिर्फ क्वेश्चन देखना है कि क्वेश्चन में दिया क्या है। और अगर आपको इस तरीके से नहीं समझ आया तो आप दूसरा तरीका भी यूज कर सकते हैं। वो क्या है कि देखो यहाँ पे दिनेश और रोशन की जो एज की रेशो दी हुई है वो फोर इज टू फाइव है। जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि जो एज होती है, जो एज की रेशो होती है वो बेसिकली एग्जैक्ट एज नहीं होती। तो एग्जैक्ट एज बनाने के लिए मैंने आपको बताया था, रेशो को एग्जैक्ट वैल्यू बनाने के लिए आपको एक पर्टिकुलर नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोनों को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। एक्स से मल्टीप्लाई करने से होगा क्या कि दिनेश की एज बन जाएगी एग्जैक्ट फोर एक्स और रोशन की एज बन जाएगी फाइव एक्स, ठीक है। ये एग्जैक्ट ये एग्जैक्ट एज है, फोर एक्स और फाइव एक्स जो है ये एग्जैक्ट एज है, बट ये जो ये जस्ट जो दी हुई थी फोर इज टू फाइव ये रेशो दी हुई थी। तो अब क्वेश्चन आपको दिया गया कि जो दिनेश है वो रोशन से नौ साल छोटा है। कहने का मतलब जो रोशन है और जो दिनेश है उनकी एज का डिफरेंस है नाइन ईयर्स। तो मैं इसको इस, इस तरह से लिख सकता हूँ, ऑफकोर्स लिख सकता हूँ five x minus four x is equal to nine, तो एक्स की वैल्यू होगी नाइन। अगर एक्स की वैल्यू नाइन होगी तो यहाँ पे आप एक्स की वैल्यू पुट कर लीजिए फोर इंटू नाइन, और यहाँ पे भी कर लीजिए फाइव इंटू नाइन, यहाँ पे बन गई फोर नाइन, फोर नाइन ज़ा फोर्टी फाइव ईयर्स, और ये बन गया फाइव नाइन ज़ा फोर नाइन सॉरी थर्टी सिक्स ईयर्स और फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव ईयर्स। तो इस तरीके से भी कर सकते थे, बट ये बहुत बेस्ट अप्रोच है। आप इस तरह से हमेशा क्वेश्चन को प्रेफर कीजिए। अगर इस तरह से आपसे नहीं बनता तो फिर जाके आप इस तरह से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is Aman's present age if after twenty years his age will be ten times his age ten years back. क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि एक लड़का है जिसका नाम है अमन, जिसका नाम है अमन, उसकी आपको क्या निकालनी है, प्रेजेंट एज निकालनी, उसकी आपको प्रेजेंट एज निकालनी है। और कंडीशन जो गिवन है वो क्या बोलता है कि उसकी जो ट्वेंटी इयर्स के बाद एज होगी वो टेन टाइम्स होगी किसके, जब उसी की एज टेन ईयर्स में बैक ले लूं। कहने का मतलब क्या हुआ, देखो ध्यान से, कि मान लो कि अमन की प्रेजेंट एज आज एक्स ईयर्स है, मान लो कि अमन की प्रेजेंट एज जो है वो आज एक्स ईयर्स है, तो यहाँ पे उसने बोला क्या, पहले ये बताओ, उसने बोला आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स, तो हम ये आ, निकाल लेते हैं कि उसकी बीस साल के बाद एज कितनी होगी। तो आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स मतलब बीस साल के बाद उसकी जो एज होगी वो एक्स प्लस ट्वेंटी होगी, है ना। जैसे सपोज करो कि आज अगर मेरी एज जो है वो ट्वेंटी ईयर्स है तो बीस साल के बाद मैं फोर्टी हो जाऊंगा। सिमिलरली अगर अमन की आज प्रेजेंट एज एक्स है तो बीस साल के बाद उसकी एक्स प्लस ट्वेंटी ईयर्स हो जाएगी ऑफकोर्स। अब उसने बोला क्या है, एक और यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है टेन ईयर्स बैक। अब देखो जैसे अमन की प्रेजेंट एज आज एक्स है और ट्वेंटी ईयर्स के बाद उसकी एज जो है वो एक्स प्लस ट्वेंटी बन जाती है। सिमिलरली अमन की दस साल पहले, दस साल पहले एज कितनी ही होगी, तो दस साल जो उसकी एज पहले होगी वो एक्स माइनस टेन ईयर्स होगी, है ना। जैसे सपोज करो कि आज मेरी थर्टी ईयर्स एज है तो दस साल पहले मेरी कितनी एज होगी, ऑफकोर्स अगर मैं थर्टी में से टेन माइनस कर दूँ ट्वेंटी ईयर्स एज होगी। यही बोल रहा है वो क्वेश्चन में। अब आपको ये कंडीशन को अप्लाई करना है बस। उसने बोला क्या है कि उसकी ट्वेंटी ईयर्स के बाद जो एज होगी, ट्वेंटी ईयर्स के बाद एज कितनी होगी उसकी, x plus twenty, x plus twenty, वो किसके इक्वल होगी, will be ten times, वो टेन टाइम्स होगी। टेन टाइम्स का मतलब होता है मल्टीप्लाई, है ना। टेन टाइम्स होगी किसके, उसकी एज के, बट कब, उसकी एज दस साल पहले, तो उसकी दस साल पहले एज कितनी थी, x minus ten, x minus ten, बस ये कंडीशन बन गई, क्वेश्चन यहीं से सॉल्व हो गया। एक्स प्लस ट्वेंटी, टेन को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे टेन एक्स, और टेन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड। देखो यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे अगर मैं इसको ले जाऊँ तो ये नाइन एक्स बन जाएगा, ये हंड्रेड है तो यहाँ पे वन ट्वेंटी हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे प्लस हो जाएंगे, और वन ट्वेंटी को अगर मैं नाइन से डिवाइड करूंगा तो ये जो एज आएगी ये होएगी अमन की प्रेजेंट एज। और यहाँ पे जो ऑप्शन में दिया हुआ है वो है 6.2, 7.7, 13.3 और 10। तो अगर आप इसको काटोगे 120 अपॉन 9 को, तो थ्री थ्री ज़ा थ्री फोर्टी ज़ा, और देखो आप, आ, थ्री वन ज़ा थ्री और 10 बचा तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो 13.33। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो सी होगा। तो इस तरह से आपको अप्रोच बनानी है क्वेश्चन को देख के। तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, father is 4 times the age of his daughter. मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि फादर जो है वो, अ, जो उसकी एज है फादर की वो डॉटर की एज से 4 टाइम्स है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर डॉटर, डॉटर जो है वो 10 ईयर्स की होगी तो फादर जो होंगे वो 40 ईयर्स के होंगे। फिर कह रहा है कि if after 5 years he would be 3 times of daughter's age, और अगले 5 साल के बाद होगा क्या कि जो फादर होगा वो अपनी डॉटर की एज से 3 टाइम्स हो जाएगा। मतलब उसकी जो एज होगी फादर की वो 3 टाइम्स हो जाएगी डॉटर की एज से। अब आपको बताना है कि अगले 5 साल के बाद जो फादर की एज होगी वो कितने टाइम्स होगी डॉटर की एज से। बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं Problem on ages पे, मतलब ये सबसे सिंपल टॉपिक माना जाता है Problems on ages. जैसा जैसा क्वेश्चन में बोलता गया इंसान वैसा वैसा करते जाओ आप। मतलब जरूरी नहीं है कि हर एक क्वेश्चन के लिए ट्रिक ही हो, कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट भी होती है, कुछ बेसिक चीज़ें भी आपको जानना ज़रूरी होता है। अ, मतलब आजकल सारे बच्चे ट्रिक के पीछे पड़े होते हैं। ट्रिक मैं मानता हूँ कि ट्रिक ज़रूरी होती है, बट आप हर एक क्वेश्चन के पीछे ट्रिक, अ, ढूंढने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं होता है। तो देखो जैसे उसने बोला हुआ है कि father is 4 times the age of his daughter. मान लेते हैं कि प्रेजेंट एज फादर की एफ है और डॉटर की डी है। ये मैंने एफ और डी जो है ये प्रेजेंट एज मान ली है किसकी, फादर और डॉटर की। तो पहला ही जो लाइन दी हुई है वो बोला हुआ है कि father is 4 times the age of his daughter, तो father is equal to 4 times the age of his daughter. पहली कंडीशन ये बन गई कि father is equal to 4 times the age of his daughter. फिर उसने बोला आफ्टर 5 ईयर्स, देखो जैसे ही 5 साल बाद उसने बोला तो मतलब दोनों की एज बढ़ेगी, किसकी, फादर की एज भी बढ़ेगी और डॉटर की एज भी बढ़ेगी। तो मुझे बताओ आफ्टर 5 ईयर्स, देखो 5 साल के बाद क्या होगा कि जो डॉटर की एज होगी, देखो डॉटर की एज पहले थी डी, फादर की एज मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अलग से, फादर की एज मैंने एफ मानी हुई है, प्रेजेंट एज की बात कर रहा हूँ, और डॉटर की मानी हुई है डी। 5 साल के बाद क्या होगा, जो डॉटर की एज हो जाएगी वो डी प्लस फाइव हो जाएगी, डी प्लस फाइव हो जाएगी, और फादर की एज कितनी हो जाएगी, four D plus five, four D plus five. क्यों? क्योंकि फादर की जो एज थी पहले वो थी 4 times the age of his daughter, इसलिए फादर की एज हो जाएगी फोर डी प्लस फाइव। सिंपल, ये यहां तक क्वेश्चन खत्म हो गया और जो हमें चाहिए था वो हमने बना लिया। अब नेक्स्ट उसने पूछा क्या, अच्छा बोला उसने कि if after five years, after 5 years के बाद जो भी हमारा बनता था हमने बना लिया। उसने बोला कि जो एज है फादर की वो 3 टाइम्स होगी डॉटर की एज से। कहने का मतलब फादर की एज कितनी है 5 साल के बाद इतनी, फोर डी प्लस फाइव, ये किसके इक्वल हो जाएगी, 3 टाइम्स हो जाएगी किसके, डॉटर की एज के। और डॉटर कितनी है तीन, अ, 5 साल के बाद, डी प्लस फाइव।
यहाँ से हमने देखा सॉल्व करेंगे फोर डी प्लस फाइव और ये बन गया थ्री डी प्लस फिफ्टीन। यहाँ से मैंने डी निकाल लिया तो डी की वैल्यू आएगी टेन, मतलब डॉटर की एज आई टेन ईयर्स। कहने का मतलब डॉटर की एज आई टेन ईयर्स, है ना, और यहाँ पे फादर की एज आई फोर्टी ईयर्स, फादर की एज आई फोर्टी ईयर्स। पाँच साल के बाद डॉटर की एज फिफ्टीन ईयर्स हो जाएगी और पापा की एज कितनी हो जाएगी, ऑफकोर्स फोर्टी फाइव ईयर्स, है ना। बट क्वेश्चन यहाँ पे खत्म नहीं होता है, क्वेश्चन आगे बोलता है कि अगले पांच साल के बाद पापा की एज डॉटर के कंपैरिजन में कितनी हो जाएगी। कहने का मतलब अगले पांच साल के बाद पापा की जो एज होगी वो फिफ्टी ईयर्स होगी, है ना। क्यों? क्योंकि फोर्टी फाइव ईयर्स में फाइव ऐड करेंगे तो फिफ्टी ईयर्स होगी, और डॉटर की जो एज होगी वो फिफ्टीन से ट्वेंटी ईयर्स हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? Twenty years. अब उसने पूछा क्या है कि फादर की एज डॉटर के कंपैरिजन में कितने टाइम्स है, तो फादर की एज कितनी है? फिफ्टी। फादर की एज है फिफ्टी और डॉटर के कंपैरिजन में पूछा है तो डॉटर की एज लिख दो यहाँ पे। ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया और फाइव को जब टू से डिवाइड करेंगे तो टू पॉइंट फाइव टाइम्स। कहने का मतलब जो फादर की एज होगी आफ्टर फाइव ईयर्स वो टू पॉइंट फाइव टाइम्स होगी डॉटर की एज से, तो इसका जो आंसर होगा वो सी होगा। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को बनाते जाइए, थोड़ा सा इसमें टाइम लग सकता है, बट अगर आपने प्रैक्टिस की होगी तो थर्टी सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेंगे। ये तो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ समझाने के लिए, बट ये बनाने की ज़रूरत नहीं होती आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है। Nisha is fifteen years elder to Romi. Nisha जो है वो पंद्रह साल बड़ी है रोमी से। और अगर बात कर रहा है कि इफ फाइव ईयर्स एगो, कह रहा है कि अगर पाँच साल पहले की बात करूं तो जो निशा की एज थी वो थ्री टाइम्स थी रोमी की एज से, तो बताओ निशा की प्रेजेंट एज क्या है। तो यहाँ पे आप लिख दो प्रेजेंट एज, यहाँ पे लिख दो आप प्रेजेंट एज, और यहाँ पे लिख दो निशा, और यहाँ पे लिख दो रोमी, ठीक है। जैसे पहले उसने बोला हुआ पहले लाइन में कि Nisha is fifteen years elder to Romi, कहने का मतलब निशा जो है वो पंद्रह साल बड़ी है रोमी से। इसका मतलब क्या हुआ कि इन दोनों की एज का डिफरेंस पंद्रह साल है। अगर मैं रोमी की एज को मान लूं एक्स, रोमी की एज को मान लूं एक्स, तो निशा की जो एज होगी वो एक्स प्लस फिफ्टीन होगी, ऑफकोर्स होगी, ठीक है। तो रोमी जो है अगर एक्स ईयर्स का है तो निशा जो है वो पंद्रह साल बड़ी है उससे, तो एक्स प्लस फिफ्टीन होगी। अब उसने पूछा क्या फाइव ईयर्स एगो, मतलब पांच साल पीछे चले जाओ, फाइव ईयर्स एगो होगा क्या कि देखो दोनों की एज में पाँच पाँच साल का डिफरेंस आएगा, ठीक है, मतलब डिफरेंस आएगा, कहने का मतलब ये होगा कि कम होगी। तो रोमी की जो एज हो जाएगी वो एक्स माइनस फाइव ईयर्स हो जाएगी, और जो निशा की एज हो जाएगी वो हो जाएगी एक्स प्लस टेन। क्यों? क्योंकि फिफ्टीन में से फाइव चाहेंगे तो टेन बचेगा। अब उसने इसी कंडीशंस पे, इनकी इनकी एज की कंडीशन पे बात बोली हुई है कि Nisha was three times as old as Romi. पाँच साल पहले जो निशा की एज थी वो थ्री टाइम्स थी। देखो पाँच साल पहले निशा की एज थी एक्स प्लस टेन, तो x प्लस टेन, निशा की एज जो थी वो थ्री टाइम्स थी किसकी, रोमी की एज थी, और रोमी की एज थी पाँच साल पहले x माइनस फाइव। यहाँ से अगर हम सॉल्व करें तो आएगा थ्री एक्स माइनस फिफ्टीन और यहाँ से x की वैल्यू आएगी टू एक्स और यहाँ पे आएगा ट्वेंटी फाइव और x की वैल्यू यहाँ से आई ट्वेल्व पॉइंट फाइव, x की वैल्यू यहाँ पे आई ट्वेल्व पॉइंट फाइव। और हमें पूछा गया कि निशा की प्रेजेंट एज कितनी है। तो देखो निशा की एज प्रेजेंट एज है x प्लस फिफ्टीन, तो अगर मैं x की वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट फाइव इसमें पुट कर दूँ तो फिफ्टीन प्लस ट्वेल्व होते हैं ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव जो है वो प्रेजेंट एज है निशा की। बहुत बेसिक अप्रोच से बस क्वेश्चन पढ़ते जाओ और ये सॉल्व होता जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि one year ago the ratio of Honey and Piyush ages was two is to three respectively. एक साल पहले जो हनी और पीयूष की एज थी वो टू इज टू थ्री की रेशियो में थी और after five years from now, आज से पाँच साल बाद जो इनकी रेशियो बन जाएगी वो फोर इज टू फाइव बन जाएगी। तो बताओ पीयूष जो है वो कितने साल का है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है ये और मैं बेसिक तरीके से ही बताऊंगा। इसके इस तरह के क्वेश्चंस को करने के बहुत सारे अप्रोचेस हो सकते हैं, बट मैं वो नहीं करवाऊंगा इस वीडियो में, मैं सिर्फ बेसिक तरीके से आपको ये बताऊंगा। सो, जैसे यहाँ पे बोला हुआ है एक साल पहले जो हनी और पीयूष की एज की रेशियो थी वो टू इज टू थ्री थी। तो मान लो ये प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट है और ये एक साल पहले वन ईयर एगो ये पास्ट हो गया, ठीक है। एक साल पहले जो हनी और जो पीयूष थे उनकी जो एज की रेशो थी वो टू इज टू थ्री थी। और आपको पता है कि जो एज की रेशो होती है वो एग्जैक्ट एज नहीं होती है, और अगर आपको उसको एग्जैक्ट एज बनाना है तो आपको एक पर्टिकुलर नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो आप एक्स से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो इसकी जैसे आप कि, किसी नंबर को एग्जैक्ट नंबर बनाने के लिए किसी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो एग्जैक्ट वैल्यू बन जाती है। तो यहाँ पे टू एक्स बन गई हनी की एज और थ्री एक्स बन जाएगी पीयूष की एज, और ये एग्जैक्ट एज होती है। अब अगर हनी की एज और पीयूष की एज टू एक्स और थ्री एक्स है एक साल पहले, तो प्रेजेंट एज कितनी हो जाएगी, टू एक्स प्लस वन और थ्री एक्स प्लस वन ये बन जाएगी। अब उसने पूछा है आ, आगे उसने बोला कि after five years from now, but मतलब कह रहा है कि पाँच साल बाद, अब से पाँच साल बाद, नाउ मतलब प्रेजेंट एज, तो इनकी जो एज की रेशो हो जाएगी वो फोर इज टू फाइव हो जाएगी। तो मुझे बताओ पहले पाँच साल के बाद इनकी एज होगी कितनी, इसकी एज हो जाएगी टू एक्स प्लस सिक्स और पीयूष की एज हो जाएगी थ्री एक्स प्लस सिक्स। और बोला हुआ है कि पाँच साल के बाद जो रेशो हो जाएगी वो फोर इज टू फाइव हो जाएगी। देखो हमारे हिसाब से जो एज है हनी और पीयूष की पाँच साल के बाद वो है टू एक्स प्लस सिक्स और थ्री एक्स प्लस सिक्स। यहाँ से अगर मैं इनकी एज की रेशियो निकालूं तो वो आएगी two x plus six upon three x plus six. But हमें गिवन है क्वेश्चन में कि रेशियो जो है पाँच साल के बाद वो बन जाती है four is to five. It means हमने इक्वेट कर दिया फोर इज टू फाइव से। तो जहाँ से हम वैल्यू सॉल्व करेंगे एक्स की, तो फाइव को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन एक्स आएगा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी आएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आएगा एंड फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर आएगा। यहाँ से टू एक्स माइनस करके यहाँ आएंगे और यहाँ पे सिक्स वैल्यू आएगी और एक्स की वैल्यू यहाँ पे आएगी थ्री, एक्स की वैल्यू यहाँ पे आएगी थ्री।
तो आपको पूछा क्या है कि पीयूष कितने साल के आप, तो अब मतलब प्रेजेंट एज पूछिए पीयूष की, तो पीयूष जो है यहाँ पे आप वैल्यू पुट कर लीजिए, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए और वन, तो पीयूष जो होगा वो टेन ईयर्स का होगा। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है। तो मैंने जैसे आपको कहा कि इस तरह के क्वेश्चंस को और भी बड़ी सारी अप्रोचेस हैं, तो उनको कभी फिर देखेंगे, बट इस वीडियो में मैं सिर्फ बेसिक अप्रोच आपको बताऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ratio of the present ages of Pranav and Qureshi is four is to five. मतलब दो लड़के हैं प्रणव और कुरैशी, उनकी जो प्रेजेंट एज की रेशियो है वो फोर इज टू फाइव है। आगे बोल रहा है कि फाइव ईयर्स एगो, पाँच साल पहले इनकी ages की रेशियो कितनी थी, seven is to nine. Find the present age. बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, बेसिक मेथड से अप्रोच करेंगे। जैसे उसने बोला हुआ है कि प्रेजेंट एज की जो रेशियो है, प्रेजेंट एज देखो, प्रेजेंट एज प्रणव की और कुरैशी, कुरैशी की जो भी है यहाँ पे, उनकी एज की रेशियो दी है फोर इज टू फाइव। तो इनकी एग्जैक्ट एज कैसे निकालेंगे, पर्टिकुलर नंबर से मल्टीप्लाई करके फोर एक्स और फाइव एक्स होगी। अब पाँच साल पहले की बात हो रही है तो पाँच साल पहले चले जाइए, पीछे चले जाइए, फाइव ईयर्स एगो जो प्रणव की एज हो जाएगी वो फोर एक्स माइनस फाइव हो जाएगी पाँच साल पहले ऑफकोर्स, और कुरैशी की जो हो जाएगी वो फाइव एक्स माइनस फाइव हो जाएगी। अब उसने बोला कि पाँच साल पहले जो इनकी ages की रेशियो थी वो सेवन इज टू नाइन थी। तो देखो पाँच साल पहले इनकी जो ages थी वो थी फोर एक्स माइनस फाइव और फाइव एक्स माइनस फाइव, और मैंने इनकी ages का रेशियो निकाल लिया four x minus five upon five x minus five. But हमें गिवन है कि इनकी ages की रेशियो जो है वो सेवन इज टू नाइन है, तो कहने का मतलब सेवन अपॉन नाइन जो है हमने सेवन बाई नाइन से इसका इक्वेट कर दिया। क्यों? क्योंकि ये भी रेशियो है, ये भी रेशियो है। यहाँ से सॉल्व करेंगे तो नाइन फोर आता है थर्टी सिक्स, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव एक्स और सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। यहाँ आप देखो तो ये थर्टी सिक्स एक्स है और ये थर्टी फाइव एक्स, तो यहाँ से एक्स आ गया और यहाँ पे फोर्टी फाइव इधर चला गया, तो एक्स की वैल्यू जो आती है वो टेन आएगी, एक्स की वैल्यू आएगी टेन। और हमें पूछा क्या प्रेजेंट एज, तो प्रेजेंट एज एक्स की वैल्यू पता चल गई, तो यहाँ पे होगी फोर्टी ईयर्स और यहाँ पे होगी फिफ्टी ईयर्स। तो ये बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, ये रही इसकी बेसिक अप्रोच। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था इन क्वेश्चंस को करने के और भी बड़े सारे तरीके हैं, बट उनको हम कभी किसी दूसरी वीडियो में देखेंगे, उसमें हम सिर्फ वही तरीका इस्तेमाल करेंगे, बेसिक अप्रोच से नहीं करेंगे। बट बेसिक अप्रोच अभी जैसे जैसे पेपर पास आता जा रहा है, जिन बच्चों को वो तरीका नहीं पता तो वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ऑफकोर्स बेसिक अगर पता होगा तो वो मे बी अगर फिफ्टीन या थर्टी सेकेंड ज़्यादा भी ले लें, बट क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है ये भी क्वेश्चन की। सो, ये वाला जो क्वेश्चन है ये एक बढ़िया वाला क्वेश्चन है। सो, पहले इसको आप खुद ट्राई करना। तो क्वेश्चन क्या है कि the ratio of Sara's age four years ago and Vaishali's age after five four years is one is to one. कहने का मतलब दो लड़कियां हैं, सारा और वैशाली, सारा की एज चार साल पहले, प्रेजेंट एज के कंपैरिजन में बात कर रहा हूँ, और वैशाली की एज चार साल के बाद, अगर मैं इनकी रेशियो निकालूं, एज की रेशियो, तो वन इस टू वन आती है। तो आपको बताना है, अच्छा नेक्स्ट कंडीशन दी है कि presently the ratio of their ages is five is to three. अब इनकी मतलब जो प्रेजेंट इनकी एज की रेशियो है वो फाइव इज टू थ्री है। तो यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे हम। प्रेजेंट एज यहाँ पे लिख देंगे प्रेजेंट। तो देखो पहली लड़की है सारा, सो सारा की अगर मैं प्रेजेंट एज की बात करूं तो वो है फाइव एक्स, क्यों? क्योंकि उनकी ratio five is to three दी है। और वैशाली, वैशाली की जो एज की रेशियो है, सॉरी वो है फाइव इज टू थ्री, तो वैशाली की जो एज बन गई वो थ्री एक्स बन गई। अब आपको क्या करना है, पहली वाली कंडीशन में जाना है। तो सारा के लिए क्या बोला गया कि चार साल पहले, चार साल पहले, तो सारा की अगर मैं एज फोर इयर्स एगो कर दूं तो कितनी बन जाएगी, फाइव एक्स माइनस फोर। और आगे उसने बोला कि वैशाली की एज चार साल बाद, तो वैशाली की अगर एज में चार साल से बढ़ा दूं तो वैशाली की एज बन जाएगी थ्री एक्स प्लस फोर। इनकी रेशो दी हुई है वन इस टू वन, मतलब सारा की एज चार साल पहले और वैशाली की एज चार साल के बाद, इनकी जो भी एज होगी उनकी रेशो वन इस टू वन है। कहने का मतलब वन इस टू वन है मतलब इक्वल है, है ना। वन इस टू वन का मतलब होता है इक्वल। जैसे सारा की एज है फाइव एक्स माइनस फोर और चार साल पहले की बात हो रही है, और वैशाली की एज है थ्री एक्स प्लस फोर, चार साल बाद की बात हो रही है, उनकी एज की रेशियो है वन इस टू वन, मतलब इनकी एज जो है वो इक्वल है। अगर एज इनकी इक्वल है five x minus four equal to three x plus four, तो यहाँ से जो वैल्यू निकलेगी वो टू एक्स और आएगी एट, और एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर। एक्स की वैल्यू अगर फोर आ गई तो सारा की जो एज होगी वो ट्वेंटी ईयर्स हो जाएगी और जो वैशाली की एज होगी वो ट्वेल्व ईयर्स हो जाएगी। बट आगे उसने पूछा है कि सारा, आपको रेशियो निकालनी है सारा की एज चार साल बाद। अब देखो सारा की एज चार साल बाद कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फोर ईयर्स, है ना, ट्वेंटी फोर ईयर्स। और वैशाली की एज चार साल पहले, देखो वैशाली की एज अभी बारह है, तो चार साल पहले इसकी कितनी एज हो जाएगी, एट ईयर्स। तो इनकी एज की रेशियो कितनी हो जाएगी, twenty four upon eight, twenty four upon eight, तो एट वन ज़ा एट थ्री ज़ा एट सिक्सटीन ट्वेंटी फोर होता है। तो एज की रेशियो जो हो जाएगी वो थ्री इज टू वन हो जाएगी। और यही तो पूछा था। ये बहुत अच्छा वाला क्वेश्चन है। सो इस तरह के क्वेश्चन भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं एग्जाम में। एक और अच्छा वाला क्वेश्चन है, ten years ago the age of mother was three times the age of her son. दस साल पहले की बात करूं तो मदर की जो एज है वो अपने सन के कंपैरिजन में थ्री टाइम्स है, कहने का मतलब। एंड आफ्टर टेन ईयर्स, दस साल के बाद जो है वो मदर की एज जो है वो ट्वाइस हो जाती है अपने सन के एज से। तो बताना है प्रेजेंट एज में जो इनकी रेशो होगी वो क्या होगी। तो देखो टेन ईयर्स एगो बोला है यहाँ पे, तो टेन ईयर्स एगो जो मदर की एज है वो थ्री टाइम्स है उसके बेटे की। तो मान लेते हैं कि ये बेटे की एज है एक्स ईयर्स, तो मदर की जो एज हो जाएगी वो थ्री एक्स हो जाएगी, है ना। अब ये टेन इयर्स एगो की बात हो रही है, पास्ट की बात हो रही है। अगर मैं प्रेजेंट की बात करूं तो प्रेजेंट में इनकी जो एज होगी, सन की जो होगी वो एक्स प्लस टेन हो जाएगी, क्योंकि दस दस साल जो है वो दोनों में बढ़ेगी, और मदर की जो एज होगी वो थ्री एक्स प्लस टेन हो जाएगी। सिंपल सी बात है। फिर अगले दस साल के बाद देखो, ये वो वाले दस साल हैं जब मैंने इनको प्रेजेंट एज में पहुंचाया, क्योंकि ये टेन ईयर्स एगो की बात हो रही थी, बट अब आफ्टर टेन ईयर्स बात बोल रहा है, मतलब प्रेजेंट एज के कंपैरिजन में बात कर रहा है। तो प्रेजेंट एज के कंपैरिजन में दस साल और अगर हम ऐड करें तो जो बेटे की एज हो जाएगी वो x प्लस ट्वेंटी हो जाएगी, और जो मदर की एज हो जाएगी वो थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी हो जाएगी, है ना। और बोला क्या गया कि दस साल के बाद, मतलब दस साल के बाद जो सन की है और मदर की एज है वो ये है, और क्वेश्चन में गिवन है कि जो मदर की एज है वो दो गुना हो जाएगी सन के एज से। तो मदर की एज अभी कितनी है, थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी है, और ये हो कितनी जाएगी, ट्वाइस हो जाएगी बेटे के कंपैरिजन में, बेटे की जो एज होगी उसके कंपैरिजन में। यहाँ से अगर हम सॉल्व करें तो three x plus twenty, two x plus forty और एक्स की वैल्यू यहाँ पे आएगी ट्वेंटी। अगर x की वैल्यू यहाँ पे ट्वेंटी है तो यहाँ पे हमें इनकी प्रेजेंट एज की रेशियो बतानी है। तो प्रेजेंट एज कितनी हो जाएगी, देखो x की वैल्यू ट्वेंटी है तो सन की एज हो जाएगी थर्टी ईयर्स, और देखो x की वैल्यू ट्वेंटी है और ये सिक्सटी और सेवेंटी ईयर्स हो जाएगी, है ना। बेटा जो है वो तीस साल का है और जो माँ है वो सेवेंटी ईयर्स की है, और इनकी अगर एज की रेशियो निकालूं, है ना, तो सन और मदर की जो एज की रेशियो होगी वो थर्टी इज टू सेवेंटी, मतलब जीरो जीरो कैंसिल, तो थ्री इज टू सेवन। तो जो एज होगी सन और मदर की वो थ्री इज टू सेवन होगी। तो ये भी आप इस तरह का क्वेश्चन भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं एग्जाम में।